हेलो इपहुप लिसनर्स, तो कैसे हो आप लोग? तो स्टार्ट करते करा नौजला से तो करा नौजला ने अभी अपनी EP अनाउंस कर दिया जिसमें होने वाले 4 ट्रैक्स और ये देखने को मिलेगी 26th June को तो बात कर लेते हने सिंग के बारे में तो हने सिंग के उनकी ग्लोरी अल्बम से रिलेटेड एक अपडेट आई है तो ये उनके फॉर्स ट्रैक्स जिसका ने में मिलियनर उसके म्यूजिक वीडियो का शूट है तो कैसा लग रहा है आप लोग कोई लोग? बताना जारो कॉमेंट्स में तो अब बात कर लेते हैं तला अंजम और रहूल साथू के बारे में तो यंग स्टनर्स की जो मैनेजर है उनकी तरफ से एक पोस्ट आई थी कमिंग सून तला अंजम रहूल साथू तो जैसे कि इनका कोलाबरेशन कंफर्म होई गया था तो अभी मैनेजर ने भी कंफर्म कर दिया है तो कलाब्स की बात होई रही है तो रंधावा एक्स रंधावा होने वाला है मतलब गुरु रंधावा एक्स बॉब भी रंधावा तो शायद इस गाने का शूट हो गया है अभी तो Big Boss OTT 3 का first episode drop हो चुका है तो यह episode आप लोग जाके चेक कर सकते हो खेर इसमें जो important चीज़े थी वो मैं आप लोग को बता देता हूँ तो Love Kataria जो है वो नेजी से एक जगा पे पूछता है कि एमीवे तो आपके बहुत अच्छे friend होंगे तो महाँ पे नेजी reply देता है कि Big Boss में आने से जस्ट पहले वो एमीवे के साथ चिल कर रहे थे इसके लावा उन्होंने अपने Big Boss सौंग के बारे में भी जिकर करा जो कि उन्होंने अपने entry के time perform करा था जिसमें उन्होंने अनिल कपूर को shout out भी दिया है खेर आप लोग देख रहे होगे नहीं Big Boss बताना जारा कॉमेंट्स में खेर इसके लावा फिंग का रियाक्शन देखने को मिला था नेजी वर्सिस तलहान जुम बीफ पे तो वो कुछ ऐसा कहता है युनिस वाला और ये क्या कहते हैं नेजी वाला भाई मैं इस बीफ से ना मैं को सुनना ही नी ठीक है क्योंकि एक तो नेजी की जो respect थी ना ठीक है गली बॉय के बाद जो respect थी ना उसकी तो भाई गान मार दी नेजी ने सच्ची बता हो तो ठीक है नेजी बन चुका है अब हिपॉप सीन का राखी सावन तो बे वेरी ओनेस्ट भाई ठीक है या तो वो जान पूछ के कर रहा है रेलिवेंसी के लिए और उसको ये चीज रेलाइज नहीं हो रही कि कि ये कितना शिटी मूव है रेलिवेंसी के लिए कि गाने ढंके बना ले नहीं बन रहे गाने कोई दिक्कत नहीं है भाई कुछ और काम कर ले जरूरी थोड़ी न कि तीर को में मेंशन करती है गया एक मूवी में तो तो गाने ही बनाते रहे या तो वो इस चीज में फस्चुका है कि भाई उसे बनानी पड़ेंगे अब तो उसका नाम चल रहा है ये वो तो उस चक्कर में वो और बेकार गाने बना रहा है और रेलिवेंसी के चक्कर में उल्टी सीदी बक रहा है लोगो को ये कर दूँगा वो कर दूँगा ठीक है एक तो रैप वाला भाई फ्रीस्टाइल तो छोड़ी दो नेजी का ठीक है तो I'm like कि भाई नेजी कर क्या रहा है कि क्या हो गया भाई ऐसा कि ते कोई ये सब कुछ करना पड़ रहा है इसने ऐसी बोल दिया भाई मैं तो नहीं जानता इस इंसान को मैं तो नहीं जानता मैं तो नहीं जानता और दूसरे इंसान ने भाई डिस में निकाल दिया जो कि overall देखा जाए न इस बीफ में विन आक्टी नेजी की ही है ठीक है क्योंकि जब दो लोगों की fight होती है न ठीक है और एक की relevancy बहुत कम होती है और एक की relevancy बहुत ज़्यादा होती है उन्हों की बीच में fight होगी whatever the outcome की किसने किसकी कि ज़्यादा बेस्ती कर दी होती है that doesn't matter after a few days what matters is कि भाई जिसकी relevancy कम है उसकी relevancy बढ़ गई तो ultimately battle वोई जीता है बेशक war दूसरा बंदा जीत गयो तो इसी के साथ मिलता हूँ मैं आप लगों से अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई